अमेरिकन वर्ल्ड ऑफ emancipation, आज़ादी की लड़ाई, उसके बाद में फ्रेंच रिवॉल्यूशन, रशियन रिवॉल्यूशन, ये दुनिया में हुई जितनी भी क्रांति है उन सभी क्रांतियों से बड़ी बाबा साहब द्वारा की गई भारत की धम्म क्रांति है। अब आप बोलेंगे वो तो अलग क्रांति है, ये धम्म क्रांति है। आपने अगर देखा होगा कि चेंज मतलब रिवॉल्यूशन लाने के जो तरीके हैं वो हिंसा के बगैर रिवॉल्यूशन आता नहीं है, और ये तीनों क्रांतियों ने निश्चित कर दिया है।
वो हिंसक रही है।
हिंसक रही है। बाबा साहब की एक अकेली ऐसी एक क्रांति है जिसमें किसी भी तरह की हिंसा नहीं हुई।
समता सैनिक दल के अधिकारियों से इस समय ये बातचीत हो रही है और ये वक्त है अड़सठ साल की धम्म क्रांति के एक मूल्यांकन का। साहब, समता सैनिक दल के इस कैंप में जब हम पहुँचे हैं तो आपसे ये बात हम समझना बहुत ज़रूरी समझते हैं कि जब बाबा साहेब ने समता सैनिक दल की स्थापना की थी उस वक्त तो दीक्षा नहीं हुई थी।
Yes sir.
दीक्षा 1956 में हुई। बाबा साहेब ने इस कार्य को 1926-27 में इस काम काम की शुरुआत की। आ, लेकिन हम ये समझने का प्रयास कर रहे हैं कि इस वक्त में बाबा साहेब की धम्म क्रांति का कितना प्रभाव देखते हैं आप समता सैनिक दल के कामकाज पर?
यस मैं मार्शल जीवन वानखेड़े जो धम्म क्रांति का जो असर है समाज में 1956 के बाद में जो जो पढ़े लिखे लोग नहीं थे उनमें सबसे ज़्यादा असर था और उन्हीं उन्हीं की प्रेरणा लेके जो आज जो पढ़े लिखे लोग हैं वो आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और समानता प्रस्तावित करने की कोशिश जो आज आज जो कर रहे हैं समता समता सैनिक दल के माध्यम से।
तो ये काम आगे बढ़ रहा है और समानता की ओर लोग अब एक बेहतर समाज की ओर इसका अब एक गंतव्य चल रहा है।
यस आगे बढ़े। यस।
आपसे एक बात हम समझने का प्रयास कर रहे हैं कि बाबा साहेब ने चाहे राजनीति का क्षेत्र हो, चाहे समाज का क्षेत्र हो, आर्थिक क्षेत्र हो, सांस्कृतिक क्षेत्र हो, धार्मिक क्षेत्र हो, हर क्षेत्र पर उन्होंने बराबरी से काम किया है। लेकिन एक बाबा साहेब की विशेषता भी रही कि बाबा साहेब ने भारत के लिए संविधान के निर्माण में एक महती भूमिका निभाई और ये हम कहने की ज़रूरत नहीं है, भारत के सारे पुरोधा इस बात को इसकी गवाही देते हैं कि बाबा साहेब ने भारत के संविधान के निर्माण में वो काम किया है कि उन्होंने उनको शिल्पी कहा कि ये भारतीय संविधान के शिल्पकार है। हम ये समझने का प्रयास कर रहे हैं कि संविधान का निर्माण हमारे देश की आज़ादी के बाद से शुरू हो चुका था, ये उनचास के आते आते खत्म हो गया और पचास से हमने इसको स्वीकार भी कर लिया। हमारा संविधान ये धर्मनिरपेक्ष कहलाता है, लेकिन बाबा साहेब ने एक धार्मिक क्रांति की और वो उसके छः साल बाद की उन्नीस सौ छप्पन में। आपको क्या लगता है कि ऐसा बाबा साहेब ने क्यों किया होगा?
क्योंकि बाबा साहब ने सभी धर्मों के किताब पढ़े सभी धर्मों का पढ़ाई किया, अभ्यास किया और उनको ऐसे लगा कि वो बहुत होशियार थे। तो उनको ऐसे लगा कि ये विज्ञानवादी धर्म है, बुद्धिज़्म, इसलिए उन्होंने बुद्ध धर्म को अपनाया और वो एक नई क्रांति की 1956 में, वो उसको हम बोलते हैं धम्म क्रांति। और उसके बाद, उसके पहले ही समता सैनिक दल का निर्माण हुआ था और उसमें बाबा साहब महिलाओं के ऊपर बहुत विश्वास रखते थे और महिलाओं को, बाबा साहब नहीं होते तो हमारे महिलाओं की प्रगति भी नहीं होती और बाबा साहब है तो इसलिए हम, हमारी महिलाओं ने किसी ने प्रगति नहीं की और हमारे महिलाओं को किसी ने बाहर भी नहीं निकाला। इतने सारे बोलते हैं देवी देवता है, लेकिन आम्बेडकरी जो महिला है और सभी महिला है, हिंदू महिला है, सभी को बाबा साहब ने भी समान हक दिया। और आज मैं महिलाओं को ये बताना चाहती हूँ कि आपके बच्चे कितने भी डॉक्टर, इंजीनियर, एडवोकेट्स बनते हैं, लेकिन अगर आप बुद्धिज़्म की पढ़ाई नहीं करते, सामाजिक ज्ञान अगर उनके पास नहीं है, तो वो पूरे शिक्षित नहीं है। तो मुझे इतना ही बताना है महिलाओं को कि आप सब बनाए और आ, आपने अगर महिलाओं ने संकल्प किया कि मेरे बेटे को ये बनाना है तो वो बनाती ही है, घर के लिए कुछ भी करने को तैयार रहती है और समाज के लिए भी। लेकिन आजकल ऐसे दिखता है कि महिला महिलाएँ ज़्यादा एंजॉयमेंट जो बोलते हैं, पिकनिक वगैरह इसमें जाती है। अगर उन्होंने ये सामाजिक इसमें ज्ञान ध्यान दिया और महिलाएँ न तो सिर्फ घर से स्टार्ट करना चाहिए, हमारे बच्चों ने क्या करना चाहिए, हमारे बच्चों को तो हम बनाते हैं ना, इंजीनियर बनाते हैं, डॉक्टर, एडवोकेट बनाते, लेकिन हमारे महिलाओं को क्यों ऐसे नहीं लगता कि हम बुद्धिज़्म उसके दिमाग में डालना चाहिए, बचपन से क्यों नहीं डालते?
जी।
और फिर आज ऐसा दिख रहा है कि महिलाओं के ऊपर ही बच्चे सवार होते हैं और गलत गलत मार्ग पर चलते हैं।
जी अ, एक एक बड़ी महत्वपूर्ण बात कि जब हम अ, मैडम से बात कर रहे हैं तो उनका ये कहना है कि अ, महिलाएँ जो है वो अपने बच्चों को उस बुद्धिज़्म के जो संस्कार है उन संस्कारों की ओर ले चले।
तो
अ, लेकिन एक बात जो हम आपसे समझते हैं, आप समता सैनिक दल के बड़े वरिष्ठ सैनिक हैं, मार्शल हैं। एक बात बड़ी महत्वपूर्ण है कि बाबा साहेब ने जब बुद्ध धर्म की दीक्षा दी, उनके मन में ये बात दिखाई देती है कि वे सेमिनरीज पर ध्यान देते हैं। वे कहते हैं कि कोई ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट होने चाहिए। वे ये भी कहते हैं कि वे प्रचारक जो हो प्रशिक्षित होना चाहिए। समता सैनिक दल तो ये मातृ संगठन है और ये प्रशिक्षण, अनुशासन, संयम, शील, ये सब समता सैनिक दल के वो आधार स्तंभ है जिस पर समता सैनिक दल खड़ा होता है। लेकिन ये जो धम्म के प्रचार और प्रसार का जो क्षेत्र है, एक सैनिक के रूप में आप कैसा सोचते हैं कि क्या बुद्धिस्ट सेमिनरीज जिस पर बाबा साहेब सोचते हैं, क्या उनकी वास्तव में ज़रूरत है या फिर जैसे काम चल रहा है वैसे चल जाएगा?
नहीं, जैसे काम चल रहा वैसा अगर चलते रहा तो ये चलेगा, लेकिन उसकी गति बहुत धीमी होगी। बाबा साहब की जैसी अपेक्षा थी 1956 में अपने साथ छः लाख लोगों को दीक्षित करने के बाद में आ, उन्हें ये लगा कि मैं जिस धम्म में मेरे अशिक्षित लोगों को ले जा रहा हूँ, उनके माध्यम से ये सोने सरी का जो धम्म है उस पर कुछ किसी भी तरह की आँच ना आए, इसलिए उन्हें अपनी तरफ से बाईस प्रतिज्ञाएं दी थी, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है।
जी।
मतलब बाबा साहब ने एट the most try किया है कि इसका प्योरिटी बना रहे।
हम्म हम्म।
बाबा साहब आगे इससे भी जाकर के चाहते थे कि केवल बुद्धिज्म को अडॉप्ट करने से काम नहीं चलेगा, तो उसके संदर्भ में जो डिटेल वास्तविक ट्रेनिंग है, प्रशिक्षण है, वो हो, ताकि वो पूरे भारतवर्ष में फैले और यहाँ से दुनिया में संदेश जाए।
जी।
बाबा साहब इसके लिए सेमिनारीज की स्थापना करना चाहते थे, लेकिन बाबा साहब के जाने के बाद में ये काम अधूरा रहा। बाबा साहब ने जैसे कहा था कि ये पूरा देश मुझे बौद्ध में बनाना है, उनकी प्रतिज्ञा थी जो पूरी नहीं हो पाई आज तक है।
जी।
वो आखिरी प्रतिज्ञा थी जो अभी अधूरी रही। अभी हम सभी लोगों के ऊपर समता सैनिक दल और बाकी जितने भी संगठन काम कर रहे हैं, खास करके बाबा साहब के जो संगठन है, समता सैनिक दल, भारतीय बौद्ध महासभा और रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया, अभी तो राजकीय तौर पर उसका विचार हम नहीं करते, लेकिन ये दोनों संगठनों से बहुत आशाएं हैं लोगों की कि धम्म के रास्ते में, सामाजिक क्षेत्र में और राजनीतिक क्षेत्र में बहुत उम्मीद करके है लोग आज भी।
अ, अभी तो हम इस समय देखते हैं कि चाहे बुद्धिस्ट सोसाइटी ऑफ इंडिया हो या फिर जो बौद्ध भिक्षुओं के संगठन है, उसमें भी ये बात दिखाई देती है कि एक आंशिक तौर पर तो एक प्रशिक्षण का कार्य चलता है, लेकिन क्या इसके लिए कोई रेसिडेंशियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट होने चाहिए? क्या एक समता सैनिक दल के वरिष्ठ अधिकारी के रूप में आप इस बात के बात की ओर कुछ प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे?
बिल्कुल। आ, एक दिन का जाना, एक दिन में बातें करना और वापस चले आना, इसमें उतना ज़्यादा प्रोग्रेस दिखता नहीं है जब तक unless and until there is a systematic way of training, जब तक कि इसका सुनियोजित तरीका नहीं है, इसका सिलेबस नहीं है, तो जो भी सुनेगा वो कुछ दिन के बाद में भूल जाएगा। हम अपनी तरफ से समता सैनिक दल से उदाहरण देना चाहूँगा, समता सैनिक दल की तरफ से दस दिन का प्रशिक्षण लेते हैं श्रामणेर शिविरों का।
जी।
और बुद्धिज्म की गृह त्याग से लेकर के आखिरी तक के और उसके बाद में भी तथागत भगवान गौतम बुद्ध ने बताया हुआ मार्ग जो बाबा साहब ने भी आके अख्तियार किया है, उसका स्वरूप कैसा रहा, आज कैसा है और भविष्य में कैसा होने वाला है। तो भविष्य में होने वाला जो स्वरूप है वो आने वाली उसके साथ में विपत्तियाँ है, आपत्तियाँ है, तो उसके लिए हम किस तरह से तैयार रहे। आप सभी को शायद मालूम होगा कि बाबा साहब के समूची क्रांति को, धम्म क्रांति को नेस्त नाबूद करने के लिए इसी देश का आरएसएस नाम का जो संगठन है वो पूरी तरह से काम कर रहा है और उसका भी अपना एक अलग संघ है। आज ये आप पहचान नहीं पाएंगे कि कौन सा भिक्षु आरएसएस का है और कौन सा भिक्षु अखिल भारतीय बौद्ध भिक्षु संघ का है। तो ये दुविधा तो है।
इन लोगों को पहचानने के लिए आपके अपने पैरामीटर्स चाहिए, आपकी अपना शील, आपकी अपनी करुणा, आपका अपना व्यभिचार, आपका अपना विनय। जब तक ये पब्लिक में जाएगा नहीं, जब तक कि आप इसको प्रशिक्षित नहीं करोगे, तब तक कि जो कॉमन जनता है, कॉमन जनता तो कोई भी चीवरधारी रहे उनके सामने नतमस्तक होती है।
तो अभी इसके लिए पहल कैसे की जाएगी कि इस दुविधा से ये पूरा जो आंदोलन है ये बाहर निकले और किसी रेसिडेंशियल ट्रेनिंग का हिस्सा बने, इसके लिए कैसे पहल की जा सकती है? आपको क्या लगता है?
बिल्कुल सेमिनरी का निर्माण होना ज़रूरी था। जिस दीक्षा भूमि पे बाबा साहब ने दीक्षा का समारोह किया था, दीक्षा दी थी, उसी दीक्षा भूमि से ये होना चाहिए। लेकिन अफसोस के साथ में ये कहना पड़ रहा है कि वो हो नहीं रहा है। पिछले छप्पन से लेकर के आज दो हज़ार दो हज़ार चौबीस में वो काम नहीं हो पाया जो होना चाहिए। और हम समता सैनिक दल पहला ऐसा संगठन था जो इस बात का विरोध करता था कि उस दीक्षा भूमि से कोई भी राजनेता उस दिन, जिस दिन बाबा साहब ने धम्म दीक्षा दी, उस दिन वो हमें मार्गदर्शन नहीं करा। हमारे केवल और केवल बौद्ध भिक्षु, बौद्ध के तत्वज्ञानी ही रहे और उनके माध्यम से एक दिशा निर्देश जाए।
उससे एक अच्छ, अच्छा मैसेज भी जाएगा।
बिल्कुल डेफिनेटली। और उसी के लिए समता सैनिक दल निरंतर प्रयास कर रहा था। बड़ी अच्छी बात है कि अभी अभी इस वर्ष में ये कहा गया है कि इस वर्ष में कोई भी राजनेता नहीं आएगा। आ, समता सैनिक दल इस बात का पुरजोर समर्थन करता रहा है कि दीक्षा भूमि यह धम्म भूमि ही बनी रहे और वह धम्म भूमि फिलहाल आज तक के नज़र नहीं आए, हो सकता है इसके बाद में आगे नज़र आए।
जी।
आम, और इसके संदर्भ में एक बात मैं कहना चाहूँगा कि उस दीक्षा भूमि के ऊपर जो भी आंदोलन होगा, शायद आप परिचित होंगे, आ, एक दुख की बात है कि दीक्षा भूमि को इमेनिसिपेट मतलब आज़ाद करने के लिए एक आंदोलन करना पड़ा है, वो भी कॉमन आदमी को। दीक्षा भूमि का स्मारक समिति जो है, जिसने उस भूमि के ऊपर अपना अधिकार जमा रखा है, ज़रूरत इस बात की है कि वहाँ से वो कॉलेज वगैरह हटाया जाए, किसी दूसरी जगह पर लेके जाया जाए और वो धम्म भूमि जो है, दीक्षा भूमि केवल और केवल धर्म के विकास के लिए, धर्म के संदर्भ की बातें सोचने के लिए ही उसका उपयोग हो। आज हम देखते हैं हमारे ही कहने के ऊपर बड़े आ, मुश्किल से वहाँ पर एक सभागृह बनाया गया, लेकिन आप अगर आज सभागृह लेने के लिए जाते हैं तो आपकी कैपेसिटी नहीं, उतने पैसे वो चार्ज करते हैं। तो फिर हम
तो तो ये मतलब सुविधाजनक हो जाए और लोगों की पहुंच में आए।
ये हमारा कहना यही है कि ये सुविधाजनक हो, इसलिए इसका दाम भी कम हो और निरंतर वहाँ पर कार्यक्रम बने रहे। लोगों का उस भूमि पर आना जाना ही उस भावनिक धार्मिक भावना को बढ़ाने में सफलता प्राप्त करेगा, ये बहुत मतलब मदद करेगा। ये नहीं हो रहा है।
जी।
हम हम बोध गया के आंदोलन में से भी जुड़े हुए हैं। बोध गया के आंदोलन में जो बोध गया टेम्पल एक्ट है 1949 का, उसमें बड़े ही षड्यंत्र के तहत वो उन्नीस सौ उनपचास में एक्ट बनाया गया राजेंद्र प्रसाद और जवाहरलाल नेहरू के माध्यम से। आज उन्नीस सौ उनपचास के बाद में आज तक के उसके लिए हमें आंदोलन करना पड़ रहा है। वो आज भी बौद्ध के हाथ में नहीं है। चार हिंदू और चार बौद्ध, वो बौद्ध भी हिंदुओं का सुनते हैं, आज भी हिंदुओं का आक्रमण है।
ये दीक्षा भूमि के साथ में ना हो, इसलिए हम कॉशियस है।
जी।
और अगर ऐसा होता है तो फिर तुम्हारा हमारा बौद्ध बनने का या फिर Nagpur में रहने का, Nagpur की दीक्षा भूमि को अगर हम हिफाजत में नहीं रख सकते तो फिर कोई ये नहीं। समता सैनिक दल उसके लिए निरंतर इन ट्रेनिंग शुरू के माध्यम से आ, लोगों में आ, मतलब अवेयरनेस क्रिएट करता है, उनको भविष्य में इन इशू को लेकर के आगे बढ़ने के लिए और बुद्धिज्म के डेवलपमेंट के लिए काम करने के लिए प्रेरित करता है।
जी, बुद्धिज़्म की ये विशेषता है कि वो हमेशा अपने आप में अवेयरनेस को लेकर आता है और जागरूक अवस्था में रहता है। समता सैनिक दल के इन अधिकारियों से जब ये बातचीत कर रहे हैं तो वे आज के संदर्भों से लेकर, आज के मुद्दों से लेकर तो उन स्थितियों तक जो स्थितियां कभी रही वहाँ से लेकर आज तक, ये सारी बात वो बड़ी ही सचेतता के साथ उसको शेयर करते हैं। आप नेशनल कन्वेनर हैं बुंदाडे जी समता सैनिक दल के। बुंदाडे साहब, एक बात आपसे समझेंगे कि समता सैनिक दल के आज के काम में बाबा साहेब की धम्म क्रांति को आप कैसे प्रतिबिंबित होता हुआ देखते हैं?
धम्म क्रांति में हमें जो मूल्य दिया था, माने वो चाहे समता, स्वातंत्र्य, बंधुत्व, न्याय, इन मूल्यों को संक्रमित और संवर्धित करना इस समता सैनिक दल का मुख्य काम है।
जी,
साथ ही तथागत बुद्ध के जो मूल्य है प्रज्ञाशील करुणा, उस प्रज्ञाशील करुणा को भी जनमानस का आचार का ये होना चाहिए, संहिता होनी चाहिए, इसलिए भी हम प्रयास रहता है। और ये जो मूल्य है, ये मूल्य जनमानस तक पहुंचाने का हमारा मूल्य माने महत्वपूर्ण कार्य है समता सैनिक दल का। हम ट्रेनिंग द्वारा भी प्रशिक्षण लेकर या बौद्धिक प्रशिक्षण, शारीरिक प्रशिक्षण, दोनों तरह का प्रशिक्षण लेकर उस पीढ़ी को, जो पीढ़ी आने वाली जो बच्चे हैं, आधार स्तंभ है, उस पीढ़ी को हम तैयार करते उस दिशा के तौर पर, माने बुद्ध के विचारों के आगे बढ़ने के लिए। वो जो पीढ़ी है, वो पीढ़ी अपने समाज में जाकर वो तथागत बुद्ध के जो मूल्य है वो जनमानस तक पहुंचाने का वो प्रयास करेंगे। ये हमारा ये ट्रेनिंग का प्रयास रहता है। इस ट्रेनिंग में हम शारीरिक तो देते हैं प्रशिक्षण, साथ ही बौद्धिक प्रशिक्षण। और हमारा बौद्धिक प्रशिक्षण का जो मुख्य विषय होता है वो विषय अम्बेडकरवादी जो विचार है और तथागत बुद्ध के जो विचार है, हम उस बच्चों में वो विचार बताते हैं। जो भी तथागत बुद्ध ने जो विचार दिए हमें समता, स्वतंत्र, बंधुत्व का, वो उनको हम बताते हैं। और साथ ही प्रज्ञाशील करुणा, तो ये प्रज्ञा माने सिर्फ पढ़ाई नहीं होती है या ज्ञान नहीं होता है, तो सत्सद विवेक बुद्धि भी होनी चाहिए कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, इसका ज्ञान है जो हमें शील द्वारा बताती है। तो जो तथागत बुद्ध के जो है पंचशील हो गया, दस पारमिता हो गया, अष्टांगिक मार्ग हो गया, इनका भी हम बच्चों को हम उनके इस बाल्यकाल से हम उसको पढ़ाते हैं। इस प्रशिक्षण
मतलब बा-, बाबा साहेब का ये जो धम्म क्रांति का जो सेगमेंट है, ये अब इस काम का एक अभिन्न अंग बन गया है।
यस, तो बिल्कुल है, जैसे बाबा साहब ने बाईस प्रतिज्ञा दी थी तो बाईस प्रतिज्ञा ये है कि क्या स्वीकारना चाहिए हमें और क्या नकारना चाहिए।
जी। जी।
जैसे हमने हिंदू जम की जो भी है तत्व प्रणाली, उसको हमने नकारना चाहिए, और बुद्ध की जो समानता की तत्व प्रणाली है उसे हमें स्वीकारना चाहिए। माने ये हमें बाईस प्रतिज्ञा बताया, उस बाईस प्रतिज्ञा का हम पठन करते बच्चों द्वारा उनको प्रसारित करने का। साथ ही साथ ही बाबा साहब ने सिर्फ बुद्ध धम्म ही दिया नहीं, उसके साथ आ, अपना आ, ये ग्रंथ भी दिया उन्होंने, बुद्ध एंड धम्म एक ग्रंथ भी दिया।
जी।
उस बुद्ध एंड धम्म का भी हम उनके द्वारा जो भी बुद्ध धम्म में जो बाबा साहब ने बातें बताई बुद्ध के बारे में, धम्म के बारे में, तो वो बातें हम अपना उसके द्वारा हम ग्रंथ का भी हम पठन करते हैं और उनके भी जो विचार है वो हम प्रसारित करते हैं। इस उद्यान वह ये प्रमाण ग्रंथ है हमारे लिए, बुद्ध एंड धम्म ये प्रमाण ग्रंथ हम मानते हैं बुद्धिज्म के लिए, जैसे उनके लिए कुरान वगैरह या लोगों के लिए गुरु ग्रंथ वगैरह, उस तरह ये बुद्ध के लिए ये प्रमाण ग्रंथ है, ये दुनिया में प्रमाणित तो प्रमाण ग्रंथ, तो हम इसका भी प्रयास करते हैं।
जी। जो बुद्धिज्म के लिए। जी। आ, मैं आपसे अगर समझना चाहूँ कि आ, समता सैनिक दल के इस काम को अगर आ, हम ये देखें कि बाबा साहेब जब कहते हैं कि आ, दीक्षा देते हैं तो कि मैं समानता प्रस्थापित करने का प्रयास करूँगा, और बाबा साहेब ने समता सैनिक दल की स्थापना उससे कई पहले कर चुके होते हैं, तो समानता प्रस्थापित करने का प्रयास करना ये बाबा साहेब की प्रतिज्ञा और समता सैनिक दल के काम को इस वक्त आप लेकर चलना, इसको आप कैसा जोड़ कर देखते हैं?
मैं 2004 से मैं मिलिट्री से रिटायर्ड हूँ उसमें फिज़िकल फिटनेस ट्रेनर हूँ आर्मी के अंदर।
जी। जी। हम्म, हम्म।
तो यहाँ पर उसी को मद्देनज़र रखते हुए मैं यहाँ सबको फिज़िकल फिटनेस का योगा ध्यान वगैरह हमारा बुद्धिज़्म का जो बुद्ध ने बताया हुआ मार्ग शांति यो योगा ध्यान वगैरह करने का वो पूरा सिखाता हूँ मैं यहाँ पर।
जी। जी।
और मेरा 2004 से मेरा यही है हर 10 दिन का कार्यक्रम शाम शिविर।
मतलब ये ये दस दिन आपके इस ट्रेनिंग के लिए होते हैं।
हाँ पूरा पूरा कंपलसरी।
तो इस इस तरह से मतलब बुद्धिज्म जो कि एक अनुशासन के साथ आगे बढ़ता है और इसी बात को जब लेकर समता सैनिक दल आगे बढ़ता है तो आ, ये आ, बात हम आ, आज यहाँ समता सैनिक दल के इन अधिकारियों से पूरी करेंगे, लेकिन प्रकाश दार्शनिक जी के साथ।
आ, आ, जिस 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 तरह से हम धम्म क्रांति के संदर्भ में बात करें, दुनिया में बहुत सारी क्रांतियाँ हुई।
जी।
अमेरिकन वर्ल्ड ऑफ इमेंसिपेशन, आज़ादी की लड़ाई, उसके बाद में फ्रेंच रिवॉल्यूशन, रशियन रिवॉल्यूशन, ये दुनिया में हुई जितनी भी क्रांति है उन सभी क्रांतियों से बड़ी बाबा साहब द्वारा की गई भारत की धम्म क्रांति है। अब आप बोलेंगे वो तो अलग क्रांति है, ये धम्म क्रांति है। आपने अगर देखा होगा कि चेंज मतलब रिवॉल्यूशन लाने के जो तरीके हैं वो हिंसा के बगैर रिवॉल्यूशन आता नहीं है। और ये तीनों क्रांतियों ने निश्चित कर दिया है।
वो हिंसक रही है।
हिंसक रही है। बाबा साहब की एक अकेली ऐसी एक क्रांति है जिसमें किसी भी तरह की हिंसा नहीं हुई। 20 जुलाई 1924 को बाबा साहब ने जब यस, बाबा साहब ने जब इसकी शुरुआत की थी तो उनके साथ में कोई पैसा नहीं है, लोग नहीं है, अच्छी जनता है, कोई सहारा नहीं, कोई ऑफिस नहीं है, कैसे शुरू करें?
मतलब इसे एक रक्तविहीन क्रांति कहा जाएगा।
बाबा साहब ने बुनियादी तत्व के ऊपर सोचते हुए अपने लोगों का शिका, संगठित हुआ और संघर्ष, शिक्षित बनिए, संगठित हो जाइए और संघर्ष कीजिए। बाबा साहब के उस मूल मंत्र का आधार लेकर के तमाम लोग अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए लगे। उनके विरोधी हँसते रहे थे, खिल्ली उड़ा देते बाबा साहब की। बाबा साहब ने किसी को भी कुछ प्रतिक्रिया नहीं दी। दस साल तक के वेट किया उन्होंने। दस साल के बाद में आप देखते हैं तो पूरी तरह से उनके साथ में एक फौज खड़ी है, मतलब रिजल्ट मिले हैं। एक रक्ति रक्ति रक्तहीन क्रांति करने के लिए, रक्तविहीन क्रांति करने के लिए आपको लोगों के विचारों को बदलना पड़ता है। रिवॉल्यूशन एंड इवोल्यूशन दो शब्द है। Revolution requires strength, power and violence. Evolution के लिए रिक्वायर्स इंटेलेक्चुअल और लोगों का समर्थन और उस समर्थन को, उस विचारों को बदलने की कैपेबिलिटी। उस संगठन ने समता सैनिक दल के माध्यम से बाबा साहब ने 1926 में शुरू की गई इस बात को बाबा साहब ने 1956 तक के पूरी की। आज जो जो हम नतीजे देख रहे हैं ना बाबा साहब के इस दीक्षा भूमि पर या फिर 6 दिसंबर को चैत्य भूमि पर लोग जाते हैं, कुछ मांगने के लिए नहीं जाते हैं, कुछ व्यक्त करने के लिए भी वो नहीं जाते हैं। तो बाबा साहब के प्रति आभार और वहाँ पर पढ़ने वाली, लगने वाली किताबों के स्टॉल से फिर से ऊर्जित होने के लिए कुछ नया मिलता है क्या, वो देखने के लिए आते हैं और वहाँ से खरीद करके फिर पुनर्ऊर्जित होकर के नए सिरे से आम्बेडकरी आंदोलन के बुद्धिज्म के लिए काम करते हैं।
मतलब इंटेलेक्ट, इंटेलेक्ट और इंटेलेक्ट,
यस, तो ये जो चीज़ें हैं, आप किसी भी दुनिया के मेले में जाइए, सभा स्थल में जाइए, ये बात आपको कहीं पर नहीं मिलेगी।
ये एकमात्र,
सर सर एक और बड़ा परिवर्तन हुआ। हम देखते हैं कि धम्म क्रांति के पहले हर घर में भगवान पूजे जाते हैं, हर घर में कुछ ना भगवान की मूर्तियाँ मिलेंगी। ये धम्म क्रांति का हम देखते हैं कि सब लोगों ने उस मूर्तियों को बाहर फेंक दिया है, नदी में बहा दिया है। ये बहुत बड़ा परिवर्तन है, ये वैचारिक परिवर्तन माने एक क्रांति है कि जो हजारों साल से जिसको पूछते थे भगवान को, उसमें एक क्षण में बाबा साहब के आदेश के ऊपर वो सब बाहर फेंक देते हैं और बुद्ध धर्म की दिशा में। ये मैं बड़ा परिवर्तन समझता हूँ।
मैं मेरा नाम कहने को भूल गया था।
बोलिए ना।
मेरा नाम है एडवोकेट फंदे कश्यप।
हम्म।
मैं केरला से चार अम्बेडकरिस्ट आदमियों को इस कैंप में पहुंचाया।
जी, चार लोगों के साथ केरल से भंते जी आए हैं और भंते जी का ये जो काम है ये भी बड़ा महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये दक्षिण भारत में उस एरिया में काम कर रहे हैं जहां पर धम्म क्रांति को पहुंचाने की ज़रूरत है। लेकिन धम्म क्रांति का जो मर्म है वो इस समय हम लोग समता सैनिक दल के इन अधिकारियों से समझ रहे थे और वे कह रहे हैं कि ये वो रिवॉल्यूशन है जिसने लोगों के जीवन में आमूलाग्र परिवर्तन कर दिया है और इसलिए ये अन्य क्रांति जो दुनिया भर में हुई है उनसे ये बिल्कुल निराली और बड़ी अलग क्रांति है। ये सांस्कृतिक जनजीवन को बदलती है, आर्थिक, शैक्षिक, सामाजिक, राजनीतिक सारे जनजीवन को ये बदलती है और इसलिए ये क्रांति अपने आप में मानसिक परिवर्तन करने वाली क्रांति, बौद्धिक परिवर्तन करने वाली क्रांति कहलाती है। धम्म क्रांति के इस मूल्यांकन को यहाँ रोकते हैं, लेकिन धम्म क्रांति के मूल्यांकन का ये सिलसिला जारी रहेगा। आप बने रहिएगा AWAAZ INDIA के साथ।